हालो फ्रेंट्स वेलकम बाक आई होप वाल डूइंग वेल सो आइम नेहा सेथी वेलकम तू शेयर मार्केट विद नेहा सेथी जीटियल इंफ्रा शेयर के बारे में बात करेंगे 0.79 अच्छा करेंट प्राइज है और 3.66 परसंड का नेगेटिव रिटर्न दिया है एसम स्टेज वन में है सैबी की तरफ से ये शेयर मैंने आपको बोला था गिरावट ही होगी 0.85 पर चला गया था पर मैंने आपको बोला था फ्रेंट्स शेयर में गिरावट हो सकती है क्योंकि रीजन है इसमें गिरावट होने का फ्रेंड्स एक लॉस मेकिंग कंपनी है और बहुत जादा लॉस है ऐसे शेर रिस्की भी होते हैं तो आपको थोड़ा सा केरफुल रहना बहुत जादा जरूरी है आज का हाई है 0.82 आज का लो है 0.77 1.8452 विक हाई है और लो है 0.64 20 परसन का बैंड है मार्केट कैप है 1001 करोड का टर्न ओवर है 1.30 करोड का EPS फ्रेंड्स नेगेटिव है माइनस 1.51 पी भी नेगेटिव है माइनस 0.54 आरोई पॉजिटिव है 57 तो आप देखिए फंडामेंडल तो नेगिव है आज की अगर हम ओफिशल अनाॉसमेंट लेटिस्ट की बात करें तो 6 एप्रेंड के बात कोई भी निउऊफिचल अनाउशमेंट नहीं आई है और फ्रेंड्स अब जो निउउफिचल अनाउसमेंट आएगी वो आएगा फ्रेंड्स तो अभी तक कोई न्यू अपडेट नहीं आया तो हम अपडेट का वेट कर रहे हैं अगर हम बात करें मैंने आपको पहले बताया है यह बहुत जादा लॉस है तो 463 करोर का लॉस है दिसेंबर कॉर्टर में और अगर अगर अब यह मार्च में और बढ़के आता है तो फिर और जादा गिर सकता है इवन 50 पैसे से भी नीचे जा सकता है अज की परफॉर्मिंस के हम बात कर रहे हैं तो आज का जो टोटल वॉल्यूम है इस शेयर का वो है फोर करोर का वॉल्यूम है इस शेयर में वॉल्यूम हमेशा करोर में रहता है काफी जादा रहता है न्यू शेयर होल्डिंग पैटर भी अभी नहीं आया मार्च कॉर्टर का बटा जाएगा विदिन वीक आ जाएगा तो यह शेयर है रिसकी तो जो भी इसमें शेयर में थे मैंने आपको बोला था अपनी profit booking करके निकल चाहिए इसमें CIRP भी चल रहा है तो उसका भी कभी भी कोई update आ सकता है friends तो ये भी आपको पता होना चाहिए हम इसमें 0.70 तक का next target consider करके चल सकते हैं तो गिरावट की ही chances हैं जादा जब तो कोई बहुत बड़ी good news नहीं आ जाती और अभी good news के chances भी नहीं है friends तो गिरावट होने के जादा chances है so ये थी आज़ी performance next target मैंने आपको बता दिया कोई new update आएगा मैं बता दूँगी thank you